हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे Std 8 का Chapter 9, जिसका नाम है Discount and Commission. हम लोग इसका Practice Set 9.1 कर रहे थे, जिसपे मैंने 3 लेक्चर्स आपको ऑलरेडी बता दिए हैं। हर एक लेक्चर में मैंने 2 क्वेश्चन सॉल्व किए थे और 3 लेक्चर्स में हमारे टोटल 6 क्वेश्चन सॉल्व हो गए थे। आज Lecture 4 में हम लोग कोशिश करेंगे कि इसका सेवेंथ क्वेश्चन भी कर लें और टाइम बचा तो Question 8 को भी निपटा देंगे। क्वेश्चन शुरू करने के पहले अगर आपने पहले के लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो देखना बहुत ज़रूरी है, तो ही आपको Question 7 एंड 8 समझ में आएगा। यहाँ पे राइट साइड में कॉर्नर में ऊपर प्लेलिस्ट का लिंक आएगा, उस पर क्लिक करेंगे तो आपको लाइन वाइज सारे प्रैक्टिस सेट के वीडियो मिल जाएंगे, आपको पता ही है। तो चलो शुरू करते हैं Question नंबर 7। अब Question 7 देखने से बहुत डर लगता है क्योंकि देखो कितने लाइन का क्वेश्चन है, लेकिन बेस्ट पार्ट क्या है, जो क्वेश्चन बनाया है जिसने, उसने हमारे लिए बहुत सारा काम ऑलरेडी कर लिया है। हमको सिर्फ ये जो ब्लैंक्स है ना ये भरने हैं, तो ये तो टाइम पास है। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, after offering discount of 10%, percent में दिया हुआ है, ठीक है, discount on marked price, customer gets total discount of 17 rupees. 17 rupees है, परसेंटेज नहीं है। मतलब वो बोल रहा है 10% का discount दिया तो कितना पैसा है, 17 रुपए का, ठीक है। तो यहाँ पे ये टोटल discount भी दिया हुआ है कितना, 17 रुपीज। ओके, अब ये सब आपको मिल गया। To find the cost price for the customer, cost price for the customer मतलब क्या, जो बेच रहा है उसके लिए Selling Price हुआ ना, customer खरीद रहा है इसलिए उसको Cost Price बोलता है, लेकिन जो shopkeeper है वो बेच रहा है तो वो Selling Price बोलता है। तो ये Cost Price देख के डरो मत, ये फालतू में बीच में लोग वर्ड यूज करते हैं ताकि आप लोग कंफ्यूज हो जाओ। Fill in the following boxes with appropriate numbers and complete the activity. सबसे पहले उसने लिखा suppose marked price of the item is 100, marked price of the item is 100, therefore for customer that item costs how much. 90 rupees दिया है आंसर। 90 कैसे आता है? अगर 100 रुपए की चीज है उसके ऊपर 10% discount दिया, मतलब क्या, 100 माइनस 10 करेंगे तो मुझे Selling Price मिलेगा ना, तो 100 माइनस 10 करूंगा तो 90 मिलता है ना। तो मैं बोल सकता हूं कि अगर 100 रुपया है तो उस पर 10 रुपए का discount दिया, 10% मतलब 10 रुपया, 100 में सीधा नंबर लिख सकते हैं ना, तो 100 minus 10 will give you 90 rupees. Hence when the discount is dash then the selling price is dash rupees. When the discount is dash then the selling price is dash. Discount कितना था देखो, discount तो 10 रुपए का था। ये देखो ये दो लाइन हम लोग लिखते थे ना सेम टू सेम ऊपर नीचे कंपेयर करके, ये वो वाली लाइन है। तो इसमें 100 रुपए का केस लेते हैं, discount कितना है, discount है 10 रुपए, तो Selling Price क्या था, 90 रुपीज।
ऐसे ही था ना, Discount 10 था तो Selling Price 90 रुपीज था। एक्चुअल Discount क्या दिया है क्वेश्चन में? एक्चुअल Discount दिया है 17 रुपीज का। और क्या फाइंड करने बोला है? Selling Price, जो यहाँ पे नहीं दिया है ना, देखो Selling Price नहीं दिया हुआ है, तो जो एक्चुअल Discount है वो 17 रुपीज का है, तो Selling Price नहीं पता है तो एक्स ले लिया। अभी हम क्या करते थे, हम रेशियो लेते थे, x upon seventeen will be equal to ninety upon ten. तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा x upon seventeen is equal to ninety upon ten. ठीक है, अब ये x का वैल्यू निकालना है तो ये 17 को वहां भेज देंगे, इक्वल टू क्रॉस करेगा तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या मिलेगा 90 मल्टीप्लाइड बाय 17 अपॉन 10। तो यहाँ पे 90 मल्टीप्लाइड बाय 17 अपॉन 10 आ जाएगा। वैसे ही होता है ना, देखो ये 17 इधर जाएगा तो क्या होएगा, मल्टीप्लाइड बाय 17, ये मल्टीप्लाइड बाय 17 बीच में मतलब ऊपर ही होता है, तो इसलिए ऊपर लिख दिया, 10 नीचे था तो उसको नीचे लिख दिया। अब इसको कट करो और वैल्यू निकालो। देखो ये 0 के साथ 0 कट हो जाएगा, ऐसे कट मत करना क्योंकि ब्लैंक का वैल्यू पूछा है, तो इसको अलग से सॉल्व कर दो। नीचे क्या आएगा, 90 मल्टीप्लाइड बाय 17 अपॉन 10। फालतू में सॉल्व कर रहे हैं, फाइनल आंसर उसने दिया हुआ है, फिर भी हम लोग सॉल्व कर रहे हैं। देखो क्या आएगा, 0 0 कट, 17 इंटू 9 इज 153, तो इसका आंसर आया 153। ये क्या है, एक्स है ना, एक्स क्या था, Selling Price. तो फाइनल आंसर देखो क्या लिखा है, the customer will get the item for 153 rupees. सब कुछ उसने करके दिया था, हमको सिर्फ नंबर भरने थे। ठीक है, यहाँ पे सबसे कंफ्यूजिंग वाला पार्ट ये वाला है कि यहाँ पे when the discount is dash then the selling price is dash, क्या लिखना है वो आपको कैसे समझ में आएगा। देखो discount discount selling price selling price, मतलब ये जो हम लोग दो लाइन लिखते थे ना, याद है, ये वाला देखो, mark price mark price selling price selling price, तो उसमें एक 100 वाला होता था और दूसरा जो क्वेश्चन में दिया था वो होता था, है ना। तो वैसे यहाँ पे भी हम लोग ने क्या किया, discount discount selling price selling price. तो एक देखो 100 वाला पार्ट है, ये 10 और 90 100 में से ही आया ना, कि जब Discount 10 रुपया आया तो Selling Price 90 रुपये था, क्वेश्चन में Discount 17 रुपया दिया है तो Selling Price क्या आएगा, एक्स आएगा। ओके, video pause करके अच्छे से देखो क्या किया है, ट्राई करो कि पूरा क्वेश्चन ही आपके नोटबुक में लिख लो। ओके, चलो नेक्स्ट करते हैं। एट्थ क्वेश्चन दिया है, a shopkeeper decides to sell a certain item, कुछ तो उसके पास है, एट अ सर्टन प्राइस, वो कुछ तो एक प्राइस पे बेच रहा है, हमको कुछ नहीं पता है क्या बेच रहा है, कितने में बेच रहा है, फालतू में टाइम पास के लिए क्वेश्चन बना दिया है। देखो यहाँ पे He tags the price on the item. Tags मतलब उसके ऊपर जो स्टिकर चिपकाते हैं ना, उसने स्टिकर चिपका दिया by increasing the decided price by 25%। कितने लोग ऐसा करते हैं ना कि उस पर ज़्यादा प्राइस लगा देंगे, फिर थोड़े कम में बेचेंगे ताकि सबको लगे कि भाई Discount में मिला। ये मैं आपको समझाता हूँ क्या होगा। तो उसने जो भी डिसाइड किया था ना प्राइस फर्स्ट स्टेप में, उसको 25% से बढ़ा दिया एंड फिर बेचा। ठीक है, कितने में बेचा? While selling the item he offers 20% discount. वो बोला भाई मैं तेरे को 20% Discount दे रहा हूं, ले ले, इससे सस्ता नहीं मिलेगा। Find how many more or less percent he gets on the decided price. ठीक है, सिंपल चीज है। तो उसने एक प्राइस डिसाइड किया है एक आइटम के लिए। हम लोग है ना सब एग्जाम्पल ले लेते हैं। देखो क्या आएगा यहाँ पे। लेट्स से shopkeeper नहीं लिखते हैं, shopkeeper थोड़ा सही नहीं लग रहा है, अपन लिखते हैं कि रामू। ओके, रामू ने डिसाइड किया कि उसको अपना ये बैट बेचना है। क्या प्राइस पे बेचना है अब तक पता नहीं है हमको। He tags the price on the item by increasing the decided price by 25%. मतलब उसने कुछ प्राइस डिसाइड किया था, उसको 25% से बढ़ा दिया, इंक्रीज कर दिया। यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है डिसाइड्स। एक प्राइस डिसाइड किया था, वही डिसाइडेड प्राइस को 25% से बढ़ाया। एंड फाइनल क्वेश्चन क्या पूछा, while selling the item he offers 20% discount. तो ये जो 25% बढ़ा के जो प्राइस आया ना, उसके ऊपर उसने 20% का Discount दिया और फाइनली बैट बेच दिया। हमको पता करना है कि how many more or less percent he gets on this decided price. जो डिसाइड किया था ना उसने प्राइस फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे, वो हम लोग को पता करना है। तो हो क्या रहा है देखो, रामू के पास ये बैट है, ठीक है। रामू लेट्स से ये बैट को पचास रुपए में बेचने वाला था, लेकिन उसने बोला यार मैं पचास बोलूंगा ना तो शामू जो मुझसे बैट खरीदने वाला है वो बोलेगा यार तू तो मेरा दोस्त है, पचास बोल रहा है चालीस ले ले। ऐसा करते हैं ना हम लोग, फिफ्टी बोला है तो डायरेक्टली फिफ्टी देंगे नहीं हम लोग, तो भाव करेंगे, बोलेंगे भाई तू फोर्टी में ले ले। तो रामू क्या बोलता है, रामू सोचता है यार ये तो करने ही वाला है शामू ऐसा, मैं उसको बोलता हूँ मेरा फिफ्टी नहीं, मुझे सेवेंटी रुपीज में ये बैट बेचना है। ठीक है, उसने डिसाइड किया था पचास में बेचेगा, लेकिन अभी उसने प्राइस बढ़ा दिया और बोला सेवेंटी। तो शामू बैट खरीदने आता है, शामू बोलता है यार सेवेंटी रुपीज बहुत ज्यादा है, मैं तो तुझे सिक्सटी रुपीज दूंगा, ठीक है, या फिफ्टी रुपीज दूंगा। तो देखो क्या किया उसने, सेवेंटी रुपीज बढ़ाया और शामू ने एंड में लेट से फिफ्टी रुपीज ही दिया। तो शामू ने तो उतना ही दिया ना जितना रामू को चाहिए था, लेकिन अगर रामू पहले से पचास बोलता तो शामू बोलता चालीस में दे दो। अभी रामू ने सेवेंटी रुपीज बोला तो शामू भाव तो कम कराया ही, लेकिन कितना कम कराया, जितना पहले था उतना ही। तो आपको ये समझा लोग ऐसा क्यों करते हैं, पहले से प्राइस बढ़ा देते हैं ताकि जब उनके पास आप निगोशिएट करो, प्राइस कम कराओ तो अच्छा प्राइस में ही बिके।
आप लोग जब वेजिटेबल्स लेने जाते हो या फिर कोई दुकान में जाते हो, आपके पेरेंट्स अगर वहां पे बात करते हैं, नेगोशिएट करते हैं, भाव करते हैं, तो क्या होता है, जो कुछ प्राइस बोला होगा उसके ऊपर ही भाव करते हैं ना। तो उसने पहले से ही प्राइस बढ़ा दिया तो उस पर कम करके कुछ फायदा तो है नहीं, बट shopkeeper को तो बहुत फायदा हो रहा है। और जो खरीद रहा है शामू, उसको लगता है भाई मैंने तो बीस रुपया कम कराया, मेरा तो बहुत फायदा हो गया। और रामू क्या सोचता है, मुझे तो पचास में बेचना था, मैंने पचास में ही बेचा, मेरी तो लाइफ सेट है। समझा क्या हुआ? ये है एक्चुअल क्वेश्चन। ये आप रियल लाइफ में जब जाएंगे तो बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए आपको ये क्वेश्चन दिया है ता, ताकि आपको समझे कि जो प्राइस दिया है ना, डिसाइड किया हुआ है, वो ऐसा नहीं कि बेस्ट प्राइस है, वो प्राइस आपको उल्लू बनाने के लिए भी डिसाइड हो सकता है। चलो ज़्यादा मत सोचो, अब ये बैट का एग्जाम्पल लेके ये क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। ये मैं सब कैंसिल कर रहा हूँ। अब ये सब परसेंटेज में दिया हुआ है ना, तो परसेंटेज में सबसे बेस्ट क्या होता है, हंड्रेड नंबर, क्योंकि हंड्रेड नंबर पे आप डायरेक्टली सब कुछ ले सकते हो। तो let's say मैंने बोला कि डिसाइडेड प्राइस है रुपीज हंड्रेड। ये क्वेश्चन बहुत ट्रिकी है, अगर आपको बहुत डिफिकल्ट लग रहा है तो छोड़ना नहीं है, बार बार ये video देखना है ताकि आपको समझ में आ जाए। मैंने डिसाइडेड प्राइस हंड्रेड क्यों लिया, क्योंकि आप पूरे क्वेश्चन में देख लो कहीं पे कोई नंबर दिया ही नहीं है, सब परसेंटेज में दिया हुआ है। देखो परसेंटेज परसेंटेज सर्टन सर्टन कुछ दिया नहीं है ना, तो मैंने डिसाइडेड प्राइस रुपीज हंड्रेड ले लिया। ओके, अभी रामू ने क्या किया, रामू ने बोला मैं 25% बढ़ा देता हूं ये डिसाइडेड प्राइस। 25% बढ़ाना, इंक्रीज, Discount मतलब क्या, कम, इंक्रीज मतलब बढ़ाना, और परसेंटेज जब भी आप 100 के ऊपर बढ़ाओ तो सीधा ऐसे ही बढ़ा सकते हो ना, है ना। तो जो टैग्ड प्राइस है, टैग्ड प्राइस मतलब Marked Price. अब ये डिसाइडेड प्राइस हंड्रेड है, he tags the price on the item by increasing the decided price, इसको इंक्रीज कर दिया बाय 25%। टैग करना मतलब Marked Price, लेबल लगाना उसके ऊपर, स्टिकर लगाना। तो मैं बोल सकता हूं marked price is equal to जो भी हंड्रेड रुपीज था डिसाइडेड प्राइस प्लस उसके ऊपर कितना इंक्रीज किया, 25% इंक्रीज किया ना। या आप एग्जाम में ऐसा नहीं लिख सकते, मैं इजी वे में बता रहा हूं, ठीक है। अभी 25% किसका, Marked Price का ही, 25% हंड्रेड का तो 25 ही होता है। मैंने बताया ना, जब परसेंटेज हंड्रेड में से देखते हो तो परसेंटेज जो नंबर है वही होता है, समझ में आया। तो ये उसने पच्चीस रुपए से बढ़ा दिया, तो क्या प्राइस हो गया, प्राइस हो गया 125। बच्चों ये Marked Price है, ये बैट पे जो स्टिकर लगाया वो है, ठीक है। अब शामू जब बैट खरीदने आता है, while selling the item, Ramu बोलता है मैं तुझे 20% का Discount दूंगा। 20% का Discount किस पे देगा, Marked Price 125 पे। तो क्या हो जाएगा, देखो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे Marked Price Selling price. अब ये वाला हंड्रेड भूल जाओ, ये बाद में, पहले आप लोग ये सॉल्व करोगे। Marked Price क्या दिया है? 125। Selling Price हमको फाइंड करना है, नहीं पता, तो हम लोग ने उसको ले लिया एक्स। लेकिन वो बोल रहा है 20% का Discount दूंगा भाई, ठीक है। ये ऐसा समझो कि नया क्वेश्चन पूछा है, ये क्वेश्चन वन है, ये वाला पार्ट, और ये नया क्वेश्चन। तो उसमें वो बोल रहा है मैं 20% का Discount दूंगा तुझे शाम को। 20% का Discount मतलब क्या, अगर Marked Price 100 रुपया है तो इसके ऊपर 20% का Discount दिया तो कितना होगा, 80 होगा ना, 100 माइनस 20। अब मुझे x का वैल्यू फाइंड करना है तो कैसे करेंगे, x upon 125 is equal to 80 upon 100। X का वैल्यू क्या आ जाएगा, x will be equal to 80 upon 100 multiplied by, ये 125 उधर जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे, देखो यहाँ पे ये जीरो के साथ ये जीरो कट, फाइव टू ज़ार टेन और ये हो जाएगा फाइव टू ज़ार टेन, टू रिमाइंडर ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फिर टू वन ज़ार टू, टू फोर ज़ार एट। एक्स क्या आया, एक्स आया four multiplied by twenty five, hundred rupees. ये हंड्रेड रुपीज़ क्या था, ये था Selling Price. मतलब उसने बीस परसेंट Discount दिया और शामू को बैट कितने में बेचा, हंड्रेड रुपीज़ में। हंड्रेड में ही बेचा ना, Selling Price है ये। उसका डिसाइडेड प्राइस क्या था, उसने जो मन में डिसाइड किया था वो प्राइस भी तो हंड्रेड था, उसने जितना डिसाइड किया था उतने में ही बेचा। शामू को ऐसा लग रहा है कि उसने Discount लिया, लेकिन Discount मिला क्या कुछ नहीं ना। रामू ने चाल चली, उसने क्या किया, Marked Price को बढ़ा दिया, पहले से ही बढ़ा दिया, ज्यादा पैसा बोला ताकि जब शामू Discount मांगे तो उसको Discount देगा, लेकिन एक्चुअल में कोई Discount नहीं मिला, सौ रुपए में ही उसने बेचा। तो उसने क्वेश्चन पूछा है, find out how many more और less percent he gets on the decided price. More और लेस मिला ही नहीं है, जितना डिसाइड किया था उतना ही उसने बेचा है, तो उसको जीरो परसेंट, ठीक है। उसने सौ रुपया डिसाइड किया था तो उसने सौ रुपये में ही बेचा, तो उसको कोई ना मोर ना लेस, जीरो परसेंट पे उसने बेच दिया, ऐसा दिख रहा है यहाँ पे, ठीक है। डिसाइडेड प्राइस के ऊपर उसने जीरो परसेंट ना लॉस किया ना प्रॉफिट किया, लेकिन ये डिसाइडेड प्राइस था, उसको तो इतने में ही बेचना था। आई समझ में बात? थोड़ा कंफ्यूजिंग है एट्थ क्वेश्चन, रट्टा मत मारना, बाकी सारे वीडियोस में या टीचर्स ने आपको रट्टा मरवाया तो बाय हार्ट मत करना, रामू शामू को याद करना तो आपका क्वेश्चन इजी हो जाएगा। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन बोलता है कि रामू ने कुछ बेचने को डिसाइड किया कुछ प्राइस पे, क्या प्राइस क्या बेच रहा है कुछ नहीं दिया, उसने जो चीज़ है ना उसकी, उसके ऊपर लेबल लगाया, पर लेबल उसने दिमाग लगा के लगाया, उसने लेबल पे पच्चीस परसेंट ज़्यादा लगाया, ठीक है। उसने कुछ तो प्राइस डिसाइड किया था, सर्टन प्राइस, वो प्राइस को उसने ट्वेंटी फाइव परसेंट से इंक्रीज कर दिया। ओके, अब जब ये आइटम उसने customer को बेचा, शामू को बेचा, तो शामू बोला मुझे तो Discount चाहिए। तो रामू बोला ठीक है भाई, तू मेरा दोस्त है, तुझे मैं 20% का Discount देता हूँ। ठीक है, अब हमको फाइंड करना है कि रामू ने जो प्राइस डिसाइड किया था मन में, ये 20% Discount देने के बाद उसने वो डिसाइडेड प्राइस से नीचे बेचा कि उससे ऊपर बेचा। ठीक है, तो कहीं पे भी कोई नंबर नहीं दिया है, तो मैंने बोला चलो भाई डिसाइडेड प्राइस नहीं दिया है उसको हंड्रेड रुपीज़ ले लेते हैं, क्योंकि परसेंटेज तो हम लोग हंड्रेड में से निकालते हैं। अब उसने क्या किया, ये डिसाइडेड प्राइस को इंक्रीज किया 25% से। 100 को 25% से इंक्रीज करोगे तो 100 में तो पच्चीस रुपये ही ऐड होगा, नंबर सीधा। तो Marked Price जो उसने बैट के ऊपर चिपकाया वो क्या होगा, 100 के ऊपर पच्चीस रुपया और 100 के ऊपर इंक्रीज किया उसने, तो 100 प्लस 25 आ जाएगा 125। ठीक है, ये हो गया सिर्फ यहां तक का क्वेश्चन, इधर से लेके इधर तक। अब यहां से नया क्वेश्चन चालू हो रहा है। वाइल सेलिंग द आइटम, जब उसने बैट बेचा तो उसने शामू को 20% Discount दिया। शामू ने बोला ना मुझे सस्ते में चाहिए, तू तो मेरा दोस्त है। तो कितने में Discount दिया 20%, मतलब उसने कितने में बेचा वो फाइंड करना है। ठीक है, अब मुझे बताओ Marked Price क्या था, 125 लिखा था बैट के ऊपर, कितने में बेचा वो मुझे नहीं पता। ठीक है, अब Discount 20% का दिया ना, तो अगर Marked Price 100 रुपया है तो उसके ऊपर 20% का Discount दिया तो Selling Price क्या आएगा, 100 माइनस 20 विच इज 80। अब हम लोग इसको सॉल्व करेंगे कैसे, जैसे अब तक सारे क्वेश्चंस किए, x upon one twenty five will be equal to eighty upon hundred. X के लिए सॉल्व करेंगे तो हम लोग को आंसर आया हंड्रेड रुपीज़। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो Selling Price है ये कितना है, हंड्रेड रुपीज़। उसने 125 का स्टिकर लगाया लेकिन बेचा तो 100 में ही। रामू ने मस्त चूना लगाया ना शामू को, उसको बेचना था स्टार्ट में 100 में, लेकिन उसको पता था शामू तो भाव करेगा, तो उसने लेबल ज़्यादा का लगाया, फिर शामू को उल्लू बनाया, बोला 20% Discount दूंगा, और फाइनली यहाँ पे एक्स 100 ही आया। तो जो प्राइस डिसाइड किया था उतने में ही बेचा। How many more और less percent he gets on decided price, 100 ही था और Selling Price 100 ही आया, ना बढ़ा ना कम हुआ, तो 0%। ठीक है, इजी क्वेश्चन है, पर लिखना ऐसे नहीं है, ये तो सिर्फ आपको मैंने समझाया है, सिर्फ समझाया है। अच्छे से देखो क्वेश्चन, फिर इसको मैं बताता हूं कि लिखेंगे कैसे। दो पार्ट में मैंने क्वेश्चन किया, ये वाला फर्स्ट पार्ट है जब रामू उसको चूना लगा रहा है, और ये सेकंड पार्ट है जब शामू उससे खरीद रहा है 20% Discount पे। ठीक है, दो अलग अलग पार्ट है, क्वेश्चन मत लिखो नहीं तो ऐसे कंफ्यूजन होगा। एक ही क्वेश्चन में दो पार्ट है, ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट। अब इसको लिखेंगे कैसे वो देखो।
तो हम लोग लिखेंगे let the decided price be rupees hundred. Hundred जबरदस्ती घुसाना पड़ेगा बिकॉज सब कुछ परसेंटेज में दिया हुआ है, और अगर सब कुछ परसेंटेज में दिया होगा तो सबसे इजी अज्यूम करने के लिए नंबर हंड्रेड ही होता है। आप और कुछ लेंगे ना तो बहुत कैलकुलेशन करने पड़ेंगे, हंड्रेड लेंगे तो उस पर जो भी परसेंटेज होगा वो सीधा लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा he tags the price on the item by increasing the decided price by 25%। मतलब जो भी डिसाइडेड प्राइस था, ये डिसाइडेड प्राइस लिया हमने hundred, is increased by 25%। 100 के ऊपर 25% कितना होगा? 25% 25 रुपए होगा, बिकॉज 100 पे परसेंटेज और नंबर सेम हो जाता है। तो मैं बोलूंगा अगर डिसाइडेड प्राइस 100 रुपए है तो उसको अगर मैं 25% से बढ़ा रहा हूं, मतलब मैं उसमें 25 रुपए ऐड कर दूंगा, तो 100 प्लस 25 हो जाएगा 125। ये हो जाएगा Marked Price, क्योंकि देखो क्या बोल रहा है, tags the price on the item. Tag करना मतलब उस पर टैग लगाना, लेबल करना, स्टिकर लगाना कि कितने का है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट हो गया खत्म। अब हम लोग आते हैं सेकेंड पार्ट पर। अब ये फर्स्ट पार्ट यहां तक का खत्म हो गया। अभी जो हाईलाइटेड है ना वो देखो, while selling the item he offers 20% discount, ठीक है। और इसके लिए हमारे पास एक एक्स्ट्रा डेटा है फर्स्ट पार्ट से कि Marked Price हो गया है रुपीज 125। तो जब हम लोग यहाँ पे सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे ना तो हमारे पास क्या चीजें हैं, हमारे पास है कि 20% Discount दिया है और हमको पता है कि Marked Price 125 है। तो ये यूज करके हम लोग सेकेंड पार्ट सॉल्व करेंगे। और 20% Discount ऐसे वाले क्वेश्चन तो हमने कितनी बार किए, तो उसमें हम लोग क्या लिखते थे, पहली तीन लाइन ये लिखते थे ना हमेशा, कितना परसेंट Discount दिया है उन्होंने, 20% Discount दिया है। तो हम लोग बोलेंगे 20% discount is given on mark price, तो यहाँ पे लिख दिया 20। फिर if mark price is rupees 100 तो Selling Price कितना आएगा, ये सब छोड़ दो, अब इसको देख के कंफ्यूज होना ही नहीं है, ठीक है। अगर Marked Price 100 है तो 20% Discount दिया तो Selling Price कितना आएगा, 100 में से 20 माइनस करेंगे ना, क्योंकि सीधा 100 के ऊपर तो Discount परसेंटेज में ऐसे ही माइनस हो जाता है। तो अगर 100 रुपीज है तो मैं बोल सकता हूं भाई Selling Price हो जाएगा 80 रुपीज, लेकिन Marked Price कितना है, when mark price is rupees कितना है, देखो इधर mark price is rupees 125, तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे when mark price is rupees 125 let selling price be rupees x. हम लोग को Selling Price ही फाइंड करना है ना, अगर Selling Price फाइंड करेंगे तो ही तो ना पता चलेगा। Find how many more और less percent he gets on the decided price. ये Selling Price कितना ज्यादा है या कितना कम है वो निकालेंगे तो ही परसेंटेज पता चलेगा। ओके, तो अब ये तो बहुत ही इजी हो गया। रेशियो ले लो, क्या लेंगे, x upon one twenty five is equal to eighty upon hundred, जैसा हमेशा से लेते थे। x को ऊपर रखेंगे तो आएगा मुझे therefore x upon 125 is equal to 80 upon 100। फिर x का वैल्यू निकालना है तो x को अकेला कर देंगे, ये 125 यहाँ पे डिवाइड हो रहा है, वहां जाके मल्टीप्लाई होगा तो आ जाएगा 80 upon 100 multiplied by 125। So cut करो, देखो ये जीरो के साथ ये ऊपर वाला जीरो कट होगा, फिर ये टू फाइव ज़ार टेन, टू फोर ज़ार एट, फिर ये फाइव वन ज़ार फाइव और इसके साथ कट होगा फाइव टू ज़ार टेन, टू बचा twenty five, five five ज़ार ट्वेंटी फाइव। क्या बचा सिर्फ, नीचे तो वन है तो टेंशन नहीं है, four multiplied by twenty five. Four multiplied by twenty five क्या होता है, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ार जाता है hundred. Therefore x is equal to rupees hundred. लेकिन x क्या है अपना, x तो Selling Price है, तो अपन क्या बोलेंगे, therefore selling price is equal to rupees hundred. अभी इसने क्वेश्चन में पूछा क्या है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Selling Price मिल गया, वो बोल रहा है find how many more or less percent he gets on the decided price. उसने क्या डिसाइड किया था प्राइस, सौ रुपये डिसाइड किया था। सेल कितने में किया, सौ रुपए में किया। ये Marked Price तो बीच में उल्लू बनाने वाला धंधा था ना, उसने जानबूझकर लेबल ज्यादा का लगाया ताकि सामने वाला अगर ऐसा बोले कि भाई मैं तो तेरा दोस्त हूं थोड़ा कम में दे दे, तो उसको उतना ही कम करना पड़े जितना उसको करना था। उसको तो सौ में ही बेचना था, तो उसने उतना ही कम किया। तो अगर उसने सौ रुपया डिसाइड किया था और सौ रुपये में ही बेचा तो how much more or less, ना ज्यादा मिला ना कम मिला, करेक्ट, जितना डिसाइड किया था उतना ही मिला। ओके, तो यहां पे हम लोग फाइनल आंसर क्या लिखेंगे, ये आ जाएगा final answer, he gets zero percent on the decided price, क्योंकि जितना प्राइस डिसाइड किया था उतने में ही उसने नीचे बेचा है। देखो Selling Price. ओके, मैंने रामू शामू का एग्जाम्पल देके बताया था ना कैसे उल्लू बना रहा है रामू सबको, वैसे ही है। अगर ये क्वेश्चन डिफिकल्ट लग रहा है तो टेंशन मत लो, ये क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है, टेंथ स्टैंडर्ड के ऊपर वालों के बच्चों को ये क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ऐसा मत सोचो कि नहीं अरे बहुत डिफिकल्ट है, मुझे क्यों डिफिकल्ट लग रहा है, ये टॉपिक तो मुझे आएगा ही नहीं। ये थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, डिफिकल्ट लगने वाला है, लेकिन आप अच्छे से देखेंगे दोनों एक्सप्लेनेशन तो आपको ये बहुत ही सही लगेगा, बहुत ही ईजी लगेगा। एक बार लास्ट बार मैं रिवाइज करा रहा हूं, ये क्वेश्चन में दो पार्ट्स है, ध्यान से देखो। पहला वाला पार्ट क्या है, पहला वो बोलता है a shopkeeper decides to sell a certain item at a certain price. ना आइटम क्या है दिया, ना प्राइस क्या है दिया, तो हम लोगों ने अज्यूम कर लिया कि जो प्राइस पे वो बेचने को डिसाइड कर रहा है ना, उसको बोलते हैं डिसाइडेड प्राइस, और वो सौ रुपया लेते हैं। सौ क्यों लिया है? बिकॉज क्वेश्चन में हम लोगों ने आगे देखा सब कुछ परसेंटेज के फॉर्म में दिया और कुछ दिया ही नहीं है। ठीक है, परसेंट का मतलब क्या होता है? देखो परसेंट में सेंट होता है, सेंट का मतलब सेंचुरी, सेंचुरी मतलब हंड्रेड, तो परसेंटेज हमेशा हंड्रेड से रिलेटेड होता है, हंड्रेड में से ही होता है, इसलिए हम लोगों ने डिसाइडेड प्राइस रुपीज हंड्रेड ले लिया। Okay, he tags the price on the item by increasing the decided price by 25%. जो उसने सोचा था ना जितने में उसको बेचना है, उसने उस पर 25% इंक्रीज कर दिया, डिसाइडेड प्राइस को 25% से इंक्रीज कर दिया। तो जो उसने स्टिकर लगाया ना प्रोडक्ट के ऊपर, वो 25% ज्यादा था। स्टिकर लगाया मतलब क्या है? Marked price. टैग का मतलब Marked Price. तो Marked Price क्या है? जो डिसाइड किया था उसके ऊपर 25%। 25% कितना होता है सौ का? पच्चीस रुपया होता है ना, इसलिए सौ के ऊपर पच्चीस रुपया ऐड कर दिया तो Marked Price आ गया वन ट्वेंटी फाइव रुपीज। ठीक है, तो ये वाले पार्ट से हम लोग को Marked Price मिल गया वन ट्वेंटी फाइव। अब वो बोल रहा है while selling the item he offers 20% discount. ये तो first second third fourth fifth question जैसे सॉल्व किया था वही है, बीस परसेंट का Discount दिया और Marked Price आपको दे दिया है रुपीज वन ट्वेंटी फाइव। आपको चाहिए तो आप यहाँ पे Marked Price को बॉक्स बना दो ताकि आपको समझ में आ जाए कि ये वाला डेटा आगे आप यूज कर सकते हो, क्योंकि ये आपको आ गया ना क्वेश्चन के लिए, है ना। तो ये डेटा आपको क्वेश्चन में काम आने वाला है। कहाँ काम आने वाला है? सेकेंड पार्ट में। सेकेंड पार्ट में ये तीन स्टैंडर्ड लाइन जो हम हमेशा लिखते हैं। कितना परसेंट Discount दिया है? ट्वेंटी परसेंट। तो हम लिखेंगे twenty percent discount is given on mark price. जब भी Discount दिया होता है तो हम लोग क्या लिखते हैं कि भाई Marked Price अगर हंड्रेड रुपीज है तो Selling Price क्या आएगा? एट्टी रुपीज, क्योंकि बीस परसेंट का Discount है ना, सौ में से बीस सब्ट्रैक्ट किया तो एट्टी आ जाएगा। लेकिन क्वेश्चन में Marked Price क्या है? क्वेश्चन में Marked Price है रुपीज वन ट्वेंटी फाइव, अभी तो बताया था, बट क्वेश्चन में Selling Price तो दिया नहीं है, तो हमने लिया लेट Selling Price भी रुपीज एक्स। हो गया काम। देखो यहाँ पे आपको रेशियो मिल गया x upon one twenty five is equal to eighty upon hundred. इसको सॉल्व किया तो एक्स की वैल्यू आई रुपीज हंड्रेड। एक्स क्या था? एक्स था Selling Price, तो Selling Price रुपीज हंड्रेड मिल गया। ठीक है, अब कंफ्यूजन क्या होगा पता है? आप सोचेंगे कि यहाँ पे एक सौ पच्चीस था और सौ आया, लेकिन उसने पूछा है find how many more और less percent he gets on the decided price. Decided price के ऊपर पूछा है, ये जो प्राइस ऊपर दिया है ना, इसके ऊपर उसने पूछा है कि कितना मिल रहा है। तो सौ रुपया डिसाइड किया था, सौ रुपए में बेचा, कुछ नहीं मिल रहा ना, जीरो परसेंट। अगर कुछ डिफरेंस होता तो परसेंटेज निकाल सकते, कुछ डिफरेंस ही नहीं है। सौ डिसाइड किया था, सौ में बेचा, तो ना मोर मिला ना लेस। तो उसने बोला था how many more और less percent, he get zero percent, ना मोर ना less on the decided price. Decided price और Selling Price देखो एग्जैक्टली सेम है, तो हमारा फाइनल आंसर ये है।
वीडियो पॉज करो, अच्छे से देखो, सोल्यूशन बहुत ही छोटा है, लेकिन मैंने आपको पूरा पहले ऐसे एक्सप्लेन किया था ना बैट लेके, याद है ना, ताकि आपका कंफ्यूजन खत्म हो जाए, रामू शामू वाला एक्सप्लेन किया था। फिर मैंने आपको बताया कि इसको लिखेंगे कैसे, ठीक है। तो अभी यही देखना, रामू शामू वाला मत देखो, ये अच्छे से देखो, वीडियो पॉज करो, खुद के नोटबुक में एक दो बार तीन बार सॉल्व करना है ये क्वेश्चन, ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आ गया समझ में? तो बच्चों आज का लेक्चर यहीं पे खत्म करते हैं। आज Practice Set 9.1 के Lecture 4 में मैंने आपको Question 7 कराया एंड Question 8 कराया, एंड इसी के साथ हमारा Practice Set 9.1 हो गया खत्म। हमने टोटल कितने लेक्चर्स लिए? 4 लेक्चर लिए। फर्स्ट लेक्चर में मैंने क्वेश्चन नंबर 1 और 5 कराया, सेकेंड लेक्चर में मैंने आपको सेकेंड एंड थर्ड कराया, थर्ड लेक्चर में मैंने आपको फोर्थ एंड सिक्स्थ कराया, और आज फोर्थ लेक्चर में मैंने आपको सेवेंथ एंड एट्थ कराया, जिसमें से एट्थ क्वेश्चन बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन है। आपको हार्ड लग रहा है तो वो हार्ड है, इसीलिए हार्ड लग रहा है। आपको बहुत बार देखना पड़ेगा और प्रैक्टिस करना पड़ेगा, तब जाके आपको एकदम एक एक लाइन एक एक वर्ड समझ में आएगा, ठीक है। रट्टा मत मारना प्लीज, बहुत लोग ये यू नो तुरंत रट्टा मार लेंगे, इतना छोटा सा सोल्यूशन है, पर फिर आगे जाके आपको ना ऐसे हमेशा डर लगेगा Discount से। एक बार समझ लो ना, 4-5 बार वीडियो देख लो, आपके पास टाइम भी है, फिर बहुत मजा आएगा Discount के क्वेश्चन सॉल्व करने में। ओके, वीडियो पसंद आया तो लाइक जरूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी Discount एंड Commission अच्छे से समझ में आ जाए। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्यों वेट कर रहे हो, कर लो सब्सक्राइब। मैं ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के सोल्यूशंस अपलोड करता हूँ। इनफैक्ट अभी तक मैंने पहले 8 चैप्टर्स के हर एक प्रैक्टिस सेट के हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन ऑलरेडी अपलोड कर दिया है। पार्ट 2 ऑफ 8 स्टैंडर्ड तो पहले ही अपलोड हो गया है मिसेलेनियस के साथ, एंड आज हमने Practice Set 9.1 भी खत्म कर दिया, अब सिर्फ 9.2 बचा है। ओके, बेल आइकन पर भी क्लिक कर दो ताकि जैसे ही मैं 9.2 अपलोड करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन आए और आप 9.2 का लेक्चर देख सकें। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.